हेलो दोस्तों, गेट समेशेज में आपका स्वागत है आज की इस वीडियो में हम डिस्क्स हैने जा रहे हैं कोशन और CIDR देट इस क्लासलेस इंटर डोमें डॉटिंग क्योंकि कॉंसेप्ट जो है CIDR का हमने अल्रडी डिस्क्स कर लिया क्लासफुल एड्रेसिंग का भी हमने डिस्क्स किया है और इवन हमने सबनेटिंग का भी पार्ट जो है वो अल्रडी डिस्क्स कर चुके है लेकिन मैं हमेशा फोकस करता हूँ कॉंसेप्ट और कोशन दोनों के उपर कॉंसेप्ट हमें पता लग गया लेकिन क्या हम उस कॉंसेप्ट को अप्लाई कर पा रहे हैं कॉंसेप्ट के उपर या नहीं ये भी बहुत इंपॉर्डन फंड है क्योंकि अगर आप गेट, UGC, NET या फिर कोई भी कॉंप्टिटिव एक्जाम की तहरी कर रहे हैं गेट 2014 में आया हूँ है, दो नंबर का और साथ ही जाथ सिमिलर कोईशन जो है इसी टाइप का कोईशन NET के एक्जाम में भी बहुत बार आ चुक है और यही कोईशन, इसी टाइप का कोईशन जो है वो काफी बार आपको मिलेगा previous year gate के कोईशन में तो यहाँ पे कोईशन में मेरे पास definition जो है, वो क्या है CIDR, receive a packet with address this, मतलब एक packet आया, एक packet हमने network पे receive किया, उस packet में हमारे पास जो address है वो यह लिखा हुए कि जहां से भी वो packet आया है हमेंने पता किस network से packet आया उसका source IP जिरूर लिखा होगा लेकिन जो destination IP है मतलब यह अगर मेरा network है मेरे network के अंदर किसी packet ने आना है उस packet के अंदर जो IP address लिखा हुए destination का वो यह लिखा हुए तो यानि मेरे को पता लगाना है कि मुझे किस particular host को वो वाला packet पहुंचाना है तो router जो है the router's routing table has following entry जो हमारा router है वो router काम कैसे करता है उसके पास क्या होता है routing table उस routing table में वो data को find out करता है और match करके find out करता है कि किस तरफ जो है किस interface पर data हमने बेजना है तो यहाँ पर मेरे पास prefix है interface है prefix का मतलब है यह हमारे क्या दिये हुए है network id दी हुए है और यह interface है मतलब कि किस interface पर मुझे बेजना है अगर हम बात करें मेरे पास multiple इस तरीके से कुछ भी नहीं है interface का मतलब क्या आता है यह router है router multiple network से subnet से क्या है connected है अब यह एक interface है 1,2,3,4 जैसी एक packet आया router क्या करेगा उस packet को खोलेगा उस packet में जो destination address लिखा उसको खोलेगा उसको अपने पास जो भी उसके पास subnet mask है या default mask है उसके साथ and करके find out करेगा कि क्या इसको इस तरह भेजना है इस तरह भेजना है इस तरह भेजना है या वापीस भेजना है packet will be forwarded to which interface तो इस type का question जब भी आपको करना है simple सा fund है आप पहले सबसे पहले क्या है जो IP address आपको मिल है उस IP address को आप लिख लो that is 131.23.151.76 अब हमारे पास next क्या आता है कि जो भी हमारे पास लग-लग interface है उन interface की help से हम क्या करेंगे and operation perform करेंगे जैसे कि हमारे पास सबसे पहला interface क्या है सबसे पहला interface है हमारे पास यह 131.16.0.0 slash 12 slash 12 का मतलब क्या होता है CIDR automate हमने अल्रडी discuss कर चुके है तो 12 का मतलब है continuous one मतलब यह जो default mask है वो क्या है continuous 12 जो है वो हमारे पास क्या है continuous one जो है वो कितने है 12 तो यानि बाकी की बची होई bits क्या है host को represent कर रही है तो आपको करना क्या है इस 12 को continuous one को अगर हम लिखें तो क्या होगा continuous eight times one है फिर उसके बाद कितने है eight times one के बाद four one और है zero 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 करते करते बाद में भी क्या है सारा zero simple सा मतलब है 12 one का तो यानि अब आपको end करना है जो आपका ip address मिला है उस ip address को end करो सारे के सारे network के साथ मतलब इसके साथ end करो 14 के साथ 16 के साथ 15 के साथ जो भी match कर गया जो भी network id match कर गी उस network id पे हम उस data को बेज़ेंगे बस यह काम है तो सबसे पहले मार पास क्या है 12 ones है तो 12 one का मतलब क्या है 255.41 मतलब four one का मतलब यहां पे क्या है this is what अगर आप कोई भी question solve कर रहे है इस तरीके का आपको यह point जो है वो यहां पे याद रखना है कि हर एक जो यह value रिपर्जेंट करती है वो क्या है octet है octet मतलब 8 bit 1 2 3 4 5 6 7 8 यह lsb है यह msb bit है तो इनकी जो value है वो क्या होती है 2 raise to power 0 2 raise to power 1 2 raise to power 2 2 raise to power 3 2 raise to power 4 2 raise to power 5 2 raise to power 6 2 raise to power 7 जिसको आप यह भी लिख सकते हो 128 यह हो गया 64 32 16 8 4 2 1 2 raise to power 0 क्या होता है 1 इससे क्या है कि आपको कोई भी कोशन आ जाए न अगर आपको उसको open करना है अगर आप उसको binary में लिखना चाहते हो तो यह आपको method बहुत help करेगा without any much time आप उसको note कर सकते हो तो अगर हम 131.23 इसको open करें तो हमारे पास पहला क्या है 12 1 का मतलब है 8 1 यहां पर होगे मतलब आपको अगर आप 131 को 8 1s के साथ end करोगे तो वही value दुबारा आ जाएगी तो आप इसको open करने की जूरती नहीं है 131 को आप as it is लिख लो that is 131 उसके बाद क्या है 23 23 को क्या करना आपको open करना पड़ेगा तो 23 को जब हम open करेंगे वो क्या बनेगा 0 देखो 23 कैसे बनाना है 23 बनाने के लिए यह 28 वाली value क्या होगे 128 0 होगे 64 क्या होगा 0 होगा 32 वाली bit क्या होगी 0 क्योंकि अगर इन bit को 1 कर दोगे तो 23 से तो उपर value चली जाएगी 16 को क्या करना पड़ेगा 1 कर दो 8 अगर 1 करते हो तो 16 प्लस 8 क्या हो जाएगा 24 तो लेकिन हमने कितना बनाना है 23 बनाना है तो इसको भी 0 करो next वाली क्या करो दोगे 111 क्यों 16 प्लस 4 20 20 प्लस 2 22 23 तो देखो कितनी value होगी 23 तो अगर हम इसको open करें तो यह क्या बन गया 131 को open करने की जूरत नहीं है उसको आप as it is लिख लो लेकिन बादवाले को open कर लो that is 23 तो 23 को open किया तो 000010111 इस तरीके से आपको लिखना है 131.23 को open कर लिया अब देखो 12 1 से तो 8 1 यहां पे आ गए जिसको आपको open करने की जूरत नहीं है क्योंकि इसको end करोगे तो 131 ही आएगा क्योंकि when के साथ आप कुछ भी end कर लो वही आपका answer आता है लेकिन next वाले क्या है मिर पस 1 2 3 4 8 1 यहां पे 4 यहां पे तो 4 मैंने यहा क्या values हैं आपकी सारी 00 मतलब 151.76 और नीचे क्या होंगी 12 12 1 अलड़ी आ चुके तो यानि बाकी की क्या बिट होंगी सारी 0000000 तो यानि अब आप इसको end करोगे तो 131. इसको जब आप end करोगे तो 11 यहां पे क्या आएगा 1 और बाकी की बिट क्या होगी 0001 हो गया और यह भ प्रिके से आपका answer simple बस आपको end करना है 151 को सारी 0 के साथ end करोगे तो 0 आएगा 76 को सारी 0 के साथ end करोगे तो 0 आएगा तो यानि हमने पहले subnet mask के base पे जब end किया तो मेरे पास answer क्या है इसको अगर हम लिखें तो 131. यह क्या बन गया आपका 16 1 followed by 50 क्या होता है 16.0.0 तो द इंटरफेस पे मतलब 3 इंटरफेस पे भेज सकते हैं लेकिन अभी रुकन है आपको exact answer जो है वो अभी थोड़ी दिरवाद मिलेगा let's take the second option second option मार पास क्या है 131.28.0.0 slash 14 यानि अब हम use करेंगे यह वाला mask that is 14 तो यानि यह हमने यहाँ पे 12 1 लिये थे 12 1 की जगह अब हम क्या ले रहे हैं यहाँ पे 14 1 जो है हम लेंगे तो 14 जो हम यहाँ पे लिखेंगे तो यह क्या बन जाएगा यहाँ पे 8 1s तो यहाँ पे आ गए उसके लावा मार पास 1 2 3 4 12 हो गए 5 6 0 0.0000000 सारे मतलब हमने किया क्या simple सा fund है हमने यहाँ पे 14 1 लिख लिए तो 14 1 जब लिखेंगे तो इसको end करोगे तो 131 as it is आएगा इसको देखो आप जब आप इसको लिखो गए तो यह क्या बनेगा 0 0 0 यह देखो यही वाला दुबारा से फिर 1 बन गया 0 0 0 पहले है और यह भी क्या बन गया 0 और यह क्या बन गया 1 और यह 00.0.0 यह आपका आउसर आएगा जब हम इसको end करेंगे 14 के साथ 14 1s के साथ तो य यह बन गया आपका 16 और 4 20 20.0.0 मतलब इसके साथ जब हम end किया तो यह वाली network ID आई तो network ID हमारे पास देखो match कर रही है नहीं यह 28 है हमारे पास network ID क्या आई 20 तो यानि यह वाला interface हो गया गलत इसी तरीके से हम 16 1s को यहाँ पर लिख सकते है 16 1s को जब आप end करोगे तब भ यह वाला भी आपका answer match है नहीं करेगा next देखो 22 22.0.0.0 slash 15 15 1 जगर हम लेते हैं तो यह क्या वन गया 1 1 1 1 1 1 1 यह 14 1 थे let's take यहाँ पर मैंने एक और 1 ले लिया that is 15th 1 और इसको हमने 0 किया अब देखो इसको हमने दुबारा जब end किया तो यह क्या आएगा answer इसको end करने के ब 1 0 1 1 0.0.0.0 सारी 0 जा आगे तो 0 आएगा अब हमने इसको जब decimal में लिखा तो 131.10110 यह क्या होता है 16 प्लस 4 20 प्लस 2 22.0.0 तो देखो यह वाला क्या है end करने के बाद network आईडिया ही तो क्या match कर रही है yes यह वाली भी match कर रही है तो यानि दो option यहां पर match कर रही है interface 1 भी match कर रहा है और interface 3 भी match कर रहा है अब यहां पर अगर एक match कर रहा है सिर्फ एक अगर match कर रहा होता तो आपका answer आजाता जो भी आपका match कर रहा है वो आप answer में लिख सकती हो लेकिन इस type के question में जब भी 2 या 2 से ज़्यादा match कर रहे हैं तो आपको कौन सा choose करना है वो इस फाला answer चूज करना है जहां पर number of ones जो है जहां पर prefix में larger number of ones है यह point आप note कर लो star mark कर लो जहां पर prefix में number of ones जो है वो ज़्याद है उसका एक reason क्या है number of ones prefix में अगर ज़्यादा होंगे मतलब prefix का मतलब है कि अगर network ID में number of ones ज़्यादा होंगे host से तो क्या होगा host मेरे कम होंगे क्योंकि network ID में मेरे पास ज़्यादा number of ones है तो host के लिए मेरे पास values कम बची तो values कम बची तो obviously number of host क्या होंगे कम होंगे number of host कम होंगे तो हमें डूड़ना असान रहेगा searching जो है वो थोड़ी fast हो जाएगी तो यह एक basic सा fund है कि क्यों हम basically अगर number of हमारे पास दो match कर रहे हैं interface तो हमें वह वाला चूज करना है जहां पर number of ones जो है वह आपके ज्यादा हो मतला prefix में network ID में number of ones ज्यादा है तो number of ones जहां पर कितने 15 यहां पर कितने 12 तो दोनों में से ज्यादा कितने यह वाला है तो आपका exact answer क्या बनेगा one तो आप इस answer को भी मत लिख किया आना although यह match कर रहा है लेकिन आपका answer जो आएगा वो क्या interface वान तो इस type का question आपको multiple times जो है वो दिखेगा exam के अंदर तो एक बद डेफिनेटली इसको इस तरीके से check कर लेना और बस funda क्या है simple and करना है और आप उसको find out कर सकते हो thank you आपको एक बदो